नमस्कार दोस्तों, हिंदी कहानियों में मैं फिर आज एक नई कहानी लेकर आई हूँ, ब्राह्मण और ठग। जानेंगे इस कहानी में कि किस तरह से ठग ब्राह्मण को ठगते हैं, उसे मूर्ख बनाकर अपना उल्लू सीधा करते हैं। तो चलते हैं कहानी की ओर। एक बार मित्र शर्मा नामक एक ब्राह्मण ने देवी को एक बकरा अर्पित करने का निश्चय किया। इसलिए उसने एक मोटा ताजा बकरा खरीदा और उसे कंधे पर लाद कर घर की ओर चला। ये आप देख ही सकते हैं कि किस प्रकार से ब्राह्मण बकरे को लेकर जा रहा है। तीन ठग थे जो ठंड और भूख से बेहाल थे। उन्होंने बकरा ले जाते हुए उस ब्राह्मण को देखा। उन्होंने उसे मूर्ख बनाकर उससे वह बकरा हड़पने का निश्चय किया। वे उसे पकाकर खाना चाहते थे। एक ठग ने उस ब्राह्मण को रोका और बोला, क्या आप नहीं जानते कि कुत्ते को छूना भी पाप है और आप तो इस कुत्ते को कंधे पर उठाए ले जा रहे हैं? ब्राह्मण चिल्लाया, क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता? यह बकरा है, कुत्ता नहीं। और वह आगे चला। फिर दूसरे ठग ने पंडित को रोका और अचरज भरे स्वर में बोला, अरे विद्वान आदमी, यह तुम मरा हुआ बछड़ा अपने कंधे पर उठाए कहाँ जा रहे हो? अब तो आपको शुद्धिकरण कराना होगा कि आपने एक मुर्दा जानवर को छुआ है। ब्राह्मण बहुत गुस्सा हुआ और बोला, क्या तुम देख नहीं सकते कि यह बकरा है? मैं इसे देवी को चढ़ाने जा रहा हूँ, मुझे परेशान मत करो। ये आप देख ही सकते हैं कि ब्राह्मण को किस तरह से परेशान कर रहे हैं ये ठग। तो चलते हैं आगे स्टोरी के अंदर कि अब आगे क्या होता है। तभी तीसरा ठग आया और ब्राह्मण से बोला, तुम तो ब्राह्मण मालूम होते हो, फिर तुम यह गधा अपने कंधे पर क्यों उठाए फिर रहे हो? यदि तुम गधे को छूते हो तो तुम्हें पूरे वस्त्र पहने हुए स्नान करना होगा। बेहद परेशान हो चुके ब्राह्मण ने उस बकरे को फेंका और घर चला गया। उन ठगों ने खूब दावत उड़ाई। तो आपने इस कहानी में देखा कि ठगों ने ब्राह्मण को किस प्रकार से ठगा और अपना उल्लू सीधा किया। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें अपने विवेक से काम लेना चाहिए और दूसरों की बातों को नहीं सुनना चाहिए। तो कैसी लगी मेरी ये कहानी कमेंट में जरूर बताएं। इस चित्र में आप देख ही सकते हैं कि ब्राह्मण ने झल्लाकर किस तरह से उस बकरे को फेंक दिया। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मुझे लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.